Bronsted Lowry theory. Students, Bronsted Lowry theory हमारा आज का टॉपिक है। 1923 में ब्रॉन्स्टेड साइंटिस्ट ने ये ब्रॉन्स्टेड और लॉरी ये दो अलग अलग साइंटिस्ट थे, इन दोनों ने मिलकर एक theory पेश करी थी Acid base के हवाले से। इस वीडियो को देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में Arrhenius theory मौजूद है, आप Arrhenius theory या Chemistry PK चैनल पर विजिट करके Arrhenius theory देख सकते हैं कि Arrhenius scientist ने क्या बात कही थी Acid और base के हवाले से कि जो H plus ion देगा वो आपके पास Acid होगा और जो OH आयन रिलीज़ करेगा वाटर के अंदर वो आपके पास base होगा। लेकिन NH3 की जब बात करते हैं ammonia की, ammonia ने आकर Arrhenius की theory पर लिमिटेशन लगा दी थी। ammonia की वजह से Arrhenius theory रॉन्ग साबित हो रही थी कि NH3 जो है वो हाइड्रोजन आयन रिलीज़ करने के बजाय, अगर हम इस इक्वेशन में भी देखें तो यहाँ पर स्टूडेंट्स NH3 मौजूद है, ये यहाँ पर ये NH3 मौजूद है, इसको ये इस वाटर में डाला गया, वाटर में डालने के बाद ये NH4 में तब्दील हो गया। यहाँ पे छोटा सा लिखा हुआ भी है NH4, NH4 में तब्दील हो गया, इसका मतलब इसने हाइड्रोजन आयन एक्सेप्ट कर लिया। यहाँ पे क्या कह रहे थे कि हाइड्रोजन आयन रिलीज़ करेगा तो Acid और OH आयन रिलीज़ करेगा तो base, लेकिन यहाँ पर NH3 release करने के बजाय एक्सेप्ट कर लेता है, और ये एक्सेप्ट करे या रिलीज़ करे ये Acid है ही नहीं, ये खुद एक बेसिक नेचर रखता है ammonia NH3, तो फिर कैसे हो सकता है जबकि इसके अंदर तो OH आयन ही नहीं था। तो उसी कन्फ्यूजन को लेते हुए ब्रॉन्स्टेड और लॉरी ने मिलकर एक theory पेश करी। इनके मुताबिक, अब इन साइंटिस्ट के मुताबिक इन्होंने बात को थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज में कहा कि आपके पास Acid वो होता है, मैं यहाँ लिख लिख देता हूँ कि आप प्रोटॉन, जो एक proton donor हो, जो डोनेट करे वो Acid है, और आप प्रोटॉन और जो proton acceptor करे वो base है। जो proton डोनेट करे वो आपके पास Acid है, और जो proton acceptor करे स्टूडेंट्स वो आपके पास क्या है, base है। अच्छा स्टूडेंट्स, एक कन्फ्यूजन और भी है कि what is proton. अगर हम हाइड्रोजन एटम की बात करें, प्रोटॉन और हाइड्रोजन एटम में क्या फ़र्क है, इसकी थोड़ी सी कन्फ्यूजन को हमें मिटा लेना चाहिए कि ये कन्फ्यूजन जो है वो ये दोनों बराबर हैं या ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। हाइड्रोजन एटम जो होता है वो आपके पास ऐसा होता है कि उसके अंदर एक न्यूक्लियस होता है और एक ही प्रोटॉन उस न्यूक्लियस में मौजूद होता है, और उस न्यूक्लियस के बाहर एक शेल होता है और उसमें एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। एटॉमिक स्ट्रक्चर की वीडियो में मैंने ये बात बताई हुई है, ये शेल्स या ये न्यूक्लियस क्या होते हैं, और नाइन क्लास के लेवल में भी ये बात सिखाई गई है कि न्यूक्लियस के अंदर पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन के ऊपर आपके पास नेगेटिव चार्ज होता है।
स्टूडेंट्स, जब इलेक्ट्रॉन आपका रिलीज़ हो जाएगा बाहर की तरफ, आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर रिलीज़ हो गया, अब आपके पास जो हाइड्रोजन है उसके ऊपर प्लस वन चार्ज आ जाता है। इस प्लस वन का मतलब ये होता है कि एक ही प्रोटॉन है इसके पास, तो हम कहते हैं hydrogen plus, hydrogen ion, hydrogen plus. तो आर्हेनियस ने भी यही कहा था यहाँ पर कि आपके पास अगर हाइड्रोजन आयन मौजूद है, ये आपके पास हाइड्रोजन आयन लिखा हुआ है, ये अगर रिलीज़ हो रहा है तो वो Acid है। और अगर हम यहाँ गौर से देखें तो इन्होंने लिखा है अब proton donor, donor माने भी यही होता है डोनेट कर देना, रिलीज़ कर देना। जो प्रोटॉन डोनेट कर दे वो क्या है स्टूडेंट्स, Acid है। तो Acid के हवाले से आर्हेनियस हो या ब्रॉन्स्टेड हो एक ही बात थी, लेकिन बेस के हवाले से चेंज चेंज। आपके पास यहाँ पर ammonia में OH मौजूद है और यहाँ क्या कह रहे हैं कि proton acceptor हो, प्रोटॉन क्या हो, एक्सेप्टर हो, तो वो आपके पास क्या होगा, बेस होगा। असल में जो एन एच थ्री के ऊपर आपके पास प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी वो यही हुई थी कि एन एच थ्री Acid है या बेस है। तो हम उसी प्रॉब्लम को देखते हुए यहाँ इक्वेशन लिख देते हैं, जो इक्वेशन ऊपर डायग्राम में भी बनी हुई है कि N H three plus H two O. आप लोग एक्सप्लेनेशन की हेडिंग डाल के ये इक्वेशन लाजमी लिखेंगे। ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन होता है तो हम इसको इस तरह एरो बनाते हैं और एन एच फोर प्लस मतलब ये कि एन एच थ्री से ये N H, N H three ये रहा, इसने हाइड्रोजन वाटर से एक हाइड्रोजन आयन लिया और एन एच फोर बना लिया और plus O H negative, O H negative जो है वो बाहर निकल गया। तो इस तरीके से हमारे पास एन एच फोर अलग हो जाता है और ओ एच नेगेटिव अलग हो जाता है। तो इसने यहाँ पे कोई प्रोटॉन डोनेट नहीं करा स्टूडेंट्स, गौर करें तो इस वाटर में से प्रोटॉन क्या करा है, एक्सेप्ट करके एन एच थ्री से एन एच फोर हो गया है। एच पहले तीन थे और यहाँ चार हो गए, तो proton acceptor हो गया। ये proton acceptor है तो फिर ये क्या होगा, बेस होगा। तो फिर आपके पास N H three is not acid is a base. तो ये एक बेसिक सॉल्यूशन तैयार करता है। इस वजह से ब्रॉन्स्टेड की बात सही साबित हुई कि एन एच थ्री जो है वो बेस है। ब्रॉन्स्टेड के मुताबिक स्टूडेंट्स जो आपके पास एन एच थ्री है वो बेस है और बेस वो है जो प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहा है। उसके बाद हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर एक एसिटिक Acid की एग्जाम्पल है जो एक एज अ weak acid है। यहाँ पर स्टूडेंट एसिटिक Acid मौजूद है और ये एक वीक Acid है। यहाँ पर अगर हम देख लें तो ये आपके पास एक वीक Acid होता है एसिटिक Acid. हम यहाँ पे इसकी अगर इक्वेशन लिखना चाहें तो ये होगी कि C H three C double O H plus H two O, मैं इसका प्रोडक्ट नीचे लिख दे रहा हूँ C H three C double O और एच थ्री ओ प्लस, मतलब यहाँ से ये वाला H निकल के आपके पास ये वाला H जो है वो बाहर आ गया और वो इस H के साथ जुड़ गया। यहाँ पर पहले H2 था और अब यहाँ पर H3 हो चुका है। तो ये आपके पास Acid हो गया जिसने Proton डोनेट करा, जिसने Proton डोनेट करा this is acid, जिसने Proton डोनेट करा this is acid, और जिसने Proton एक्सेप्ट करा, वाटर ने Proton एक्सेप्ट करा, तो वाटर यहाँ पे एज अ बेस वर्क करेगा। और स्टूडेंट्स ये आपके पास कॉन्जुगेट Acid कहलाएगा। कॉन्जुगेट Acid वो होता है जो दोबारा से Acid बनने की सलाहियत रखता हो। ये आपके पास कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेट बेस कहलाएगा, क्योंकि अब ये Proton acceptor की फॉर्म में आ चुका है और ये एज कॉन्जुगेट Acid कहलाएगा। नेक्स्ट और लास्ट कंपाउंड की तरफ बढ़ते हैं। ये तो आपके पास स्टूडेंट एक वीक Acid था, लेकिन अब जो है आपके पास एक स्ट्रॉन्ग Acid आ चुका है। स्ट्रॉन्ग Acid की अगर बात कर लेते हैं, स्ट्रॉन्ग Acid, अगर स्ट्रॉन्ग Acid की बात कर लेते हैं तो स्ट्रॉन्ग Acid में हमारे पास एच सी एल होता है, जो वाटर के अंदर अगर डाला जाता है तो आपके पास अब ये एच सी एल क्या करेगा, Proton डोनेट करेगा, और जब ये Proton डोनेट करेगा तो ये क्या हो गया, Acid हो गया, और ये Proton एक्सेप्ट करेगा तो ये बेस हो जाएगा। इस तरीके से ये इसने Proton एक्सेप्ट कर लिया, ये एच थ्री ओ प्लस हो गया और ये सी एल अलग हो गया। तो ये आपके पास बे Acid कहलाएगा और ये आपके पास बेस कहलाएगा। तो ये आपके पास स्टूडेंट Bronsted Lowry theory थी, और यहीं से वाटर की सेल्फ आयोनाइजेशन और वाटर की ऑटोनाइजेशन का कॉन्सेप्ट भी सामने आया था कि वाटर खुद एक Acid और एक बेस पर मुश्तमिल है, मतलब एसिडिक भी होता है और बेसिक भी होता है वाटर, दोनों मिलकर ही जब इसकी कंसंट्रेशन बराबर हो जाती है तो न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है। इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, आप Chemistry PK चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। ब्रॉन्स्टेड का कॉन्सेप्ट यही था कि जो Acid है वो Proton acceptor और जो बेस है वो प्रोटॉन, सॉरी जो बेस है वो Proton acceptor और जो Acid है वो proton donor.